मशूर अदकारा श्री देवी, हम सब को अलविदा कह गई हैं और अब उनकी अंतिम यात्रा की तस्वीरे हमारे सामने आ गई हैं जी हाँ, श्री देवी को लाल रंग की साड़ी में, बनारसी साड़ी में सजाया गया है वो जितनी खूबसूरत जवानी में थी, जितनी खूबसूरत वो पहले परदे पर थी, मरने के बाद भी वो उतनी ही खूबसूरत दिख रही हैं इस तस्वीर में देखिए, बनारसी साड़ी और तिरंगे में लिप्टा हौओ उनका शरीर लाल होंट और उनके चेहरे पर अब भी ऐसा नूर लग रहा है जैसे कि वो अभी उठेंगी और बात करेंगी उनके पार्थिव शरीर को एक गाड़ी में ले जाया जा रहा है जिस गाड़ी को सफेद फूलों से सजाया गया है जैसा कि उनकी इच्छा थी कि जब वो जाएं इस दुनिया को छोड़ कर तो उन्हें सफेद भूलों के ठक कर दिया जाए इससे पहले पूरे परिवार ने एक साथ खड़े होकर शिरी देवी के अंतिम दर्शन किये जमी की पहली तस्वीर आई बोनी कपूर की पहली तस्वीर आई खुशी भी और अरजुन कपूर चारों परिवार के सदस्ज्जा यानि की दोनों बेहन और भाई और पिता एक साथ एक जुट खड़े आए और ये एक बड़ा ही एहम लमहा है इस परिवार के लिए कितने साल पहले अरजुन कपूर अपनी मा के साथ अलग होए थे बोनी कपूर से नफरतें थी आज वो नफरतें शिरी देवी के जाने के बाद प्यार में बदली दुख जब आया तो बेटा बाप के साथ भाई बेहनों के साथ खड़ा नजर आया पूरा कपूर खांदान फिलहाल शिरी देवी की अंतिम यात्रा में निकल पड़ा है शिरी देवी के पार्थिव शरीर को तिरंगे में लपेट कर ले जाया जा रहा है और अब ये अंतिम यात्रा पहुँचेगी सीधी शमशान घाट जहां पर जाने के बाद उनके शरीर को पंच तत्व में विलीन कर दिया जाएगा